हेलो फ्रेंड्स, मैं FARHEEN KHAN, welcome to our YouTube channel knowledge 247। Friends, हम जो बात कर रहे हैं वो कंप्यूटर के एमसीक्यूज़ की बात कर रहे हैं, तो उसी सीरीज़ को हम आगे बढ़ाते हुए जो है उसी से रिलेटेड जो है क्वेश्चंस की बात करेंगे जो हर जो है एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, चाहे फिर वो आईबीपीएस क्लर्क हो या एसएससी हो, रेलवे हो, किसी भी कोई सा भी एग्ज़ाम हो। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इस पर चलते हैं। इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? ऑप्शन देखिए, मेंटर, इंस्ट्रक्टर, कंपाइलर या फिर प्रोग्राम। क्वेश्चन था कि इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है। तो मेंटर, ये इंस्ट्रक्टर है, यहाँ पर क्या है ये इंस्ट्रक्टर, ठीक है, कंपाइलर या फिर प्रोग्राम। तो जो इसका आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्रोग्राम। इसको क्या कहते हैं हम, प्रोग्राम कहते हैं। फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन था ये आईबीपीएस क्लर्क में जो है ये आ चुका है क्वेश्चन, आईबीपीएस 2011 में आया है ये क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन जो है अच्छे से याद कर लेना। दूसरा क्या है, डिजिटल कंप्यूटर का कार्य पद्धति किस सिद्धांत पर आधारित है? ऑप्शन देखिए, केवल तर्क पर, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ पर, गणना एवं तर्क पर या फिर मापन पर। तो जो डिजिटल कंप्यूटर है उसका जो कार्य पद्धति है वो किस सिद्धांत पर आधारित है? तो उसका जो सिद्धांत है वो है गणना एवं तर्क, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसका करेक्ट आंसर है। गणना एवं तर्क पर जो है डिजिटल कंप्यूटर का सिद्धांत जो है वो आधारित है। अगला क्वेश्चन देखिए, डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? ऑप्शन देखिए, डाटा का संग्रह, कंप्यूटर की कार्य प्रणाली, गणना कार्य करना या वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। क्वेश्चन है कि डाटा प्रोसेसिंग का क्या अर्थ है? तो जो डाटा प्रोसेसिंग का वो अर्थ है ऑप्शन नंबर जो फोर है, वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना, ये जो है इसका आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है? ऑप्शन देखिए, इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो या एचसीएल। तो जो भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है वो कौन सी है? वो है टीसीएस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सेकंड है वो करेक्ट है। और ये जो क्वेश्चन था फ्रेंड, ये यूपीपीसीएस, यूपीपीसीएस 2011 में ये क्वेश्चन आ चुका है कि भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? टीसीएस। अगला देखिए, क्रे क्या है? Mini computer, micro computer, mainframe computer या फिर सुपर कंप्यूटर। जो क्रे जो है वो क्या है? तो वो जो है एक सुपर कंप्यूटर है। ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका राइट है। क्रे क्या है? एक सुपर कंप्यूटर है।
अगला देखिए, माइक्रोसॉफ्ट का कार्यालय कहाँ है? ऑप्शन देखिए, न्यूयॉर्क, लंदन, सिएटल या फिर पेरिस। तो जो माइक्रोसॉफ्ट है उसका जो कार्यालय है वो है आपका सिएटल में, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, एलसीडी का पूरा नाम, एलसी का, एलसीडी का जो पूरा नाम है वो क्या है? Lead crystal device, light crystal display, liquid central display या फिर लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। जो एलसीडी है उसका पूरा नाम क्या है? ये जो क्वेश्चन है ये आईबीपीएस 2014 में ये पूछा गया था क्वेश्चन। जो एलसीडी का पूरा नाम क्या है? तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ये जो है इसकी फुल फॉर्म है एलसीडी की, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ठीक है, अगला देखिए, जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू करता है तो वह क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? ठीक है, ऑप्शन देखिए, रैम, रोम, हार्ड डिस्क या फिर फ्लॉपी डिस्क। तो ये जो क्वेश्चन था फ्रेंड्स ये एसएससी 2013 में आ चुका है। ये जो क्वेश्चन है ये एसएससी 2013 में जो है ये आ चुका है। क्वेश्चन क्या है कि जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू करता है तो वह क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो वह जो है रैम में अटक जाता है। ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है वो इसका करेक्ट आंसर है, रैम जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। अगला देखिए, कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? जो कंप्यूटर की स्थायी स्मृति है उसको हम क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिए, रैम, रोम, सीपीयू या फिर सीडी रोम। तो जो कंप्यूटर की स्थायी स्मृति है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम बोलते हैं रोम। और इसकी फुल फॉर्म क्या है? Read only memory. इसकी फुल फॉर्म क्या है वो फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, read only memory, read only memory. ठीक है, ये जो है इसकी फुल फॉर्म है रोम की। और रैम की क्या है? Random access memory. ये जो क्वेश्चन था कंप्यूटर की स्थायी स्मृति जो है, ये क्वेश्चन जो है यूपीपीएससी 2013 में क्वेश्चन आया था ये। अगला देखिए, निम्न में से कौन निर्गम उपकरण नहीं है? ऑप्शन देखिए, इंजेक्ट मुद्रक, प्लोटर, प्रकाशित लक्ष्य अभिज्ञता या फिर स्पीकर। तो क्या है ये क्वेश्चन कि निम्न में से कौन निर्गम उपकरण नहीं है? तो ये ये जो क्वेश्चन था ये एसएससी 2011 और 2013 में आया था ये क्वेश्चन। तो मैं क्वेश्चन वही करा रही हूँ जो जो है एग्जाम में आ चुके हैं, प्रीवियस ईयर एग्जाम में आ चुके हैं ये। तो देखिए, प्रकाशित लक्ष्य अभि अभिज्ञता, ऑप्शन नंबर जो थर्ड है, अभिज्ञता नहीं अभिज्ञाता है यहाँ पर, आप ज्ञा पे डंडा है, अभिज्ञाता। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन आ चुके हैं इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। तो निम्न में से कौन निर्गम उपकरण नहीं है? प्रकाशित लक्ष्य अभिज्ञाता, इसका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो करेक्ट है। अगला देखिए, कंप्यूटर वायरस है एक ऐसा एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम जो स्वयं की प्रतिलिपियां बना सके, ऐसा वायरस जो मनुष्य के स्वास्थ्य को प्रभावित करे या उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो कंप्यूटर वायरस जो है वो क्या है फ्रेंड्स? ये वाला जो क्वेश्चन है ये एमपी M P P S C में ये जो क्वेश्चन है 2012 में आ, आ चुका है ये क्वेश्चन। कंप्यूटर वायरस क्या है? तो जो ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम जो स्वयं की प्रतिलिपियाँ बना सके। ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है वो करेक्ट आंसर है इसका। अगला देखिए, दस लाख बाइट्स लगभग होती हैं, गीगाबाइट, के किलोबाइट, मेगाबाइट्स या टेराबाइट। जो दस लाख बाइट्स होती हैं वो किसके बराबर होती हैं? तो वो किसके बराबर होती हैं? मेगाबाइट्स यानी कि एम बी। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला है कि डॉट नेट फ्रेमवर्क माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया है। दूसरा है कि जावा सन माइक्रोसिस्टम द्वारा विकसित ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है। तो इसमें जो है फर्स्ट है कि ऑप्शन जो है केवल फर्स्ट सही है, केवल दूसरा सही है या दोनों ही सही हैं या फिर इनमें से कोई सही नहीं है। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, दोनों ही सही हैं, पहला भी ठीक है और दूसरा भी ठीक है। ये क्वेश्चन जो है ये भी M P P S C दो हज़ार दो हज़ार आठ में पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन। अगला देखिए, पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की गई थी? ऑप्शन देखिए, कोबॉल, बेसिक, फोरट्रेन या फिर पास्कल। जो पहली कंप्यूटर भाषा थी वो कौन सी थी? तो वो कौन सी थी? फोरट्रेन। ऑप्शन नंबर जो थर्ड है जो है वो जो है आंसर है इसका फोरट्रेन। और ये एसएससी 2003 में आ चुका है क्वेश्चन, 2003 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन सारे ही जो है प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए अगला क्या है, पहले कंप्यूटर के लिए आईसी आमतौर पर बने होते हैं, यानी कि आईसी की फुल फॉर्म क्या है? इंटीग्रेटेड सर्किट। ठीक है, क्रोमियम के, आयरन ऑक्साइड की, सिलिका की या सिलिकॉन की। तो ये जो कंप्यूटर पहली कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी जो है वो चिप बनी होती है। पूरा क्वेश्चन ये था कि कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप बनी होती है, आईसी चिप बनी होती है। ठीक है, यहाँ पे चिप है, आईसी चिप बनी होती है, किसकी बनी होती है? तो ये जो है सिलिकॉन की बनी होती है। ऑप्शन नंबर जो फोर्थ है वो राइट आंसर है इसका। अगला देखिए, हाँ फ्रेंड्स, तो ये थे आज के हमारे क्वेश्चन। और अगर आपको जो है क्वेश्चन पसंद आए हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको क्वेश्चन ये कैसे लगे। और जो है कल हम इसी से इससे जो आगे की सीरीज़ है उसकी बात करेंगे। जो मैं जो ये आपको क्वेश्चन करा रही हूँ ये सारे ही जो है प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में आ चुके हैं, इसलिए ये आने वाले हर एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए।